नमस्कार दोस्तों, आज की डेट है तीन मई। चलिए खबरनामा प्रोग्राम में सफ़र करते हैं। आज का पहला आर्टिकल है ऑपरेशन सतर्क। ऑपरेशन सतर्क के बारे में हम कुछ जानकारी देखेंगे। ऑपरेशन सतर्क आरपीएफ के द्वारा पाँच मई, पाँच अप्रैल से तीस अप्रैल तक चलाए जाने वाला एक प्रोग्राम है, जिसमें आरपीएफ की टीम रे, रेलवे, जो रिजर्व पुलिस होती है रेलवे की, उसके द्वारा रेल रेल के ज़रिए, ट्रेन के ज़रिए जो लोग तंबाकू, अवैध तंबाकू ले जाते हैं, अवैध शराब का परिवहन करते हैं या अवैध सोना चांदी ले जाने का प्रयास करते हैं, उनको रोकने का एक प्रयास किया जाएगा इस ऑपरेशन के तहत। ठीक है। इसके बाद नेक्स्ट आर्टिकल है कि सुप्रीम कोर्ट ने हाल ही में अभी एक डिसीजन ये दिया है, जिसमें कहा है कि जो अनुच्छेद 21 है, इस आर्टिकल के एम्बिट में आता है कि किसी भी व्यक्ति को उसे टीका लगाने के लिए बाध्य नहीं किया जा सकता। क्यों? क्यों नहीं किया जा सकता? टीकाकरण तो बहुत ज़रूरी है। तो यहाँ पे कहा गया कि अनुच्छेद 21 जो है वो जीवन का अधिकार देती है। जीवन के अधिकार का मतलब यह होता है कि किसी भी व्यक्ति को अपने शरीर के संबंध में निर्णय लेने का पूरा अधिकार है। वह टीकाकरण करवाएगा या नहीं करवाएगा वह उसकी इच्छा पर निर्भर है, राज्य उसको बाध्य नहीं कर सकता है। ठीक है। यद्यपि इसको सार्वजनिक स्वास्थ्य के अंतर्गत देखा जा सकता है कि सार्वजनिक स्वास्थ्य एक टीका, एक व्यक्ति टीका लगवा रहा है, दूसरा नहीं लगवा रहा है, तो इसे संक्रमण फैलने की आशंका रहती है। इसलिए ये केस सुप्रीम कोर्ट गया था, तो सुप्रीम कोर्ट ने सीधे मना कर दिया कि नहीं, अनुच्छेद 21 जो है वो सबसे पावरफुल है और वो पावरफुल है, व्यक्ति को स्वतंत्रता देता है, उसके जीवन की स्वतंत्रता देता है। इसलिए हम किसी भी व्यक्ति को टीकाकरण करवाने के लिए बाध्य नहीं कर सकते हैं, हालांकि प्रमोट कर सकते हैं। ठीक है। इसके बाद नेक्स्ट आर्टिकल भी कोरोना वायरस से संक्रमित है। अभी हाल फिलहाल में कोरोना वायरस का एक नया संक्रमण कोविड एक्स ई वेरिएंट देखा गया है, लेकिन भारत के जो चिकित्सा अधिकारी हैं उन्होंने कहा है कि इस वायरस के संदर्भ में भारत को बिल्कुल डरने की आवश्यकता नहीं है। भारत के लोगों में बहुत अच्छा, बहुत मजबूत इम्यून सिस्टम है, तो इस तरह के वायरस से तो भारत के लोग यूं ही लड़ जाएंगे। ठीक है, मतलब ऐसा कुछ कहा नहीं है उन्होंने, लेकिन ये बस आप समझ लीजिएगा कि भारत, हमें इससे डरने की ज़रूरत नहीं है, हमें इस वायरस से बिल्कुल नहीं डरना है, हमें बस अपनी पढ़ाई करनी है, अपने आप को बेहतर करना है। ठीक है। बाकी क्या है कोरोना वायरस का ये एक्सी वेरिएंट, आपको पीडीएफ दे दी जाएगी, आप इसके ज़रिए इसको पढ़ सकते हैं। ये बताया गया है कि ओमिक्रॉन का जो वायरस था उसी का म्यूटेशन हुआ है उस वायरस का। ठीक है। नेक्स्ट आर्टिकल देखते हैं। तो ये आर्टिकल बताता है कि भारत में भारतीय मूल के हैं एक व्यक्ति हैं जो आईटी विशेषज्ञ हैं, जिनका नाम नंद मूलचंदानी है। वो सीआईए में मतलब केंद्रीय खुफिया एजेंसी, ये देखिए यहाँ पे लिखा हुआ है, हम्म, केंद्रीय खुफिया एजेंसी में तकनीकी विभाग के प्रमुख बनाए गए हैं। ठीक है, बस इतना ही हमें जानना है। अगर पूछा जाएगा कि हाल ही में नंद मूलचंदानी को कहाँ नियुक्त किया गया है, तो हम बताएंगे कि जो है केंद्रीय खुफिया एजेंसी में नियुक्त किया गया है। बस इससे ज़्यादा इसमें नहीं पूछा जाएगा आपसे। फिर इसके बाद में आईपीएल का वो है कि K K R versus R R match का ये मैच वैच हो रहा है, ये देख लीजिएगा। फिर इसके बाद जिग्नेश मेवाणी फिर चर्चा में है। ये गुजरात के विधायक हैं। इन्होंने क्या किया है कि हमारे माननीय प्रधानमंत्री के खिलाफ कथित रूप से कुछ ट्वीट किया था। इसके बाद में फिर इनकी गिरफ्तारी हो गई। गिरफ्तारी के बाद फिर इनको रिहा भी हालांकि कर दिया गया है। तो भारत के इतिहास में या शायद पहली बार हो रहा है कि किसी संवैधानिक पद पर बैठा व्यक्ति, क्योंकि ये खुद विधायक हैं, वो देश के एक सम्मानीय व्यक्ति, सम्मानीय प्रधानमंत्री के खिलाफ कुछ ऐसा बोल रहा है, कुछ ऐसा सार्वजनिक रूप से ट्वीट कर रहा है, तो यह चर्चा का विषय बना हुआ था कि किस तरह से जो संविधान की जो गरिमा है, जो लोकतंत्र की गरिमा है, उसको धूमिल किया जा रहा है। ये जो प्रश्न है ये आप हेट स्पीच के तौर पे लिख सकते हैं। हेट स्पीच कभी लिखना हो आपको, या जो जो सोशल मीडिया प्लेटफॉर्म है वहाँ पर किस तरह से लोग जो मर्जी होती है वो लिख लिख देते हैं, तो इस तरह से उस चीज़ों को आप बता सकते हैं कि जो कॉन्स्टिट्यूशन, जो अच्छे अच्छे पदों पर बैठे हुए लोग हैं वो लोग भी इस तरह से करते हैं। फिर जब जैसे पेपर टू का और भी चीज़ें आती हैं पीएम वगैरह के खिलाफ ही उनको किस चीज़ से संरक्षण प्राप्त है, क्या क्या उनके विशेषाधिकार हैं, और यहाँ पे जो एक विधायक है उसको अभिव्यक्ति की स्वतंत्रता कहाँ तक मिली हुई है, ये सारी चीज़ें आप इसके ज़रिए देख सकते हैं। फिर इसके बाद में भारत का पहला cable stay bridge Anji Khad bridge बनाया गया है, यह जम्मू कश्मीर में बनाया गया है। जम्मू कश्मीर केंद्र शासित प्रदेश है, रियासी ज़िले में है, स्थित है यह। और यह अंजी खड्ड ब्रिज अंजी नदी है, वहाँ की लोकल नदी है, उस पर बनाया जा रहा है। और यह जो ब्रिज है यह कटरा रियासी खंड को उधमपुर नगर श्रीनगर बारामूला मार्ग से जोड़ेगा। इसकी जो लंबाई है दो सौ बहत्तर किलोमीटर होने वाली है। ठीक है, ये रेलवे ब्रिज है। इसके बाद में छत्तीसगढ़ सरकार ने सौ सार्वजनिक सेवाओं की डोर स्टेप डिलीवरी के लिए एक योजना शुरू की है। ये इससे पहले भी कुछ राज्य डोर स्टेप डिलीवरी की योजना शुरू कर चुके हैं, जैसे पंजाब है, दिल्ली है। ये लेकिन सौ सार्वजनिक सेवाओं के लिए डोर स्टेप शुरू करने वाला ये राज्य बन गया है। तो इसलिए ये इम्पोर्टेंट हो जाता है कि भी पूछा कि सौ सार्वजनिक सेवाओं के लिए डोर स्टेप डिलीवरी की योजना किस राज्य ने बनाई है, तो आप बताएंगे कि छत्तीसगढ़ ने बनाई है। ठीक है, इसके बाद देखते हैं नेक्स्ट क्या है, तो नेक्स्ट है विश्व प्रेस स्वतंत्रता दिवस। ये क्या है? विश्व प्रेस स्वतंत्रता दिवस तीन मई को मनाया जाता है। यह उन्नीस सौ तिरानवे में तीन मई को विश्व प्रेस स्वतंत्रता दिवस की घोषणा की गई थी। यह घोषणा उन्नीस सौ इक्यानवे में यूनेस्को के छब्बीसवें आम सम्मेलन की सिफारिश के बाद की गई थी। मतलब उस उन्नीस सौ इक्यानवे में सिफारिश की गई थी, तिरानवे में इसकी घोषित किसकी घोषणा की कि हाँ हम ये दिवस मनाएंगे। और दो हज़ार बाईस में इसकी थीम है। अब थीम का कोशिश किया कीजिए कि थीम को आप इंग्लिश में देखिए, क्योंकि मान लीजिए हिंदी को ही आपको देवनागरी सॉरी इंग्लिश को ही देवनागरी में लिख करके दे दिया गया तो आपके लिए थोड़ा सा मुश्किल हो जाएगा। तो इंग्लिश में देखेंगे थीम तो जर्नलिज्म अंडर डिजिटल सेज या दो हज़ार बाईस की थीम है। हमें याद रखना है कि डे डे कब मनाया जाता है, तो तीन मई को डे मनाया जाता है और इसकी थीम है journalism under digital sage. Okay, ये हमारा आज का लास्ट आर्टिकल था। इसके बाद ये क्विज का प्रोग्राम है, ये आप देख सकते हैं। अगर आप चाहते हैं तो आप इसमें पार्टिसिपेट कर सकते हैं। इसके अलावा संस्थान के द्वारा उत्तर प्रदेश प्रारंभिक परीक्षा, उत्तर प्रदेश मुख्य परीक्षा, राजस्व लेखपाल तथा वीडियो जैसे अन्य कोर्स भी चलाए जा रहे हैं। अगर आप उसमें पार्टिसिपेट करना चाहते हैं तो हमारे किसी भी नंबर पर संपर्क करके आप उसमें अपना एनरोलमेंट करा सकते हैं। आज की खबरनामा में इतना ही था। तब तक के लिए पढ़ते रहिए, आगे बढ़ते रहिए। धन्यवाद।